रणवीर जी से मैं पूछना चाहूँगा कि jyoti mirdha जी जो है अभी भी hanuman beniwal जी को कह रही है कि वो बेरूपिया है, वो कलयुगी भाई हैं, तो इसके पीछे क्या राजनीति है, क्या एजेंडा है? क्योंकि
जैसा कि सागर जी आपको बताएं, jyoti mirdha जी बहरूपिया बोल रही है और कुछ बोलने को तो सर आप, आप बोल दीजिए, मैं बोल देता हूँ, और कोई किसी को क्या बोलते हैं। जनता क्या चाह रही है? अगर वो बहरूपिया ही है तो फिर चार महीने में तीन एमएलए बना दिए, सत्तावन सीटों पे चुनाव लड़ा दिए, हम पाँच छह जगह फाइट में रहे, तो ये एक नेता ही कर सकता है। और वो भी एक ऐसा नेता जो पूरे राजस्थान में लीड करता हो। ये कोई ने-, hanuman beniwal जी एक नागौर के, एक खींवसर के नेता नहीं है। उन्होंने अलवर के उस कोने में भी चुनाव लड़ा है, तो बाड़मेर में भी चुनाव लड़ा है, तो इधर शेखावाटी में हनुमानगढ़ गंगानगर तक चुनाव लड़ा है।
जैसा कि ब-, आपको भी पता है, हमें भी पता है कि ब-, bjp और कांग्रेस के अंदर दोनों में राजनीतिक उथ-, उथल-पुथल चलती रहती है, लेकिन अभी कांग्रेस का एक नया नारा है कि अब होगा न्याय। उसके ऊपर मैं रणवीर जी से पूछना चाहूँगा इस पे कि उसके ऊपर आप क्या कहना चाहेंगे?
जिस प्रकार से कांग्रेस ने नारा दिया हम होंगे क्या, क्या अब होगा न्याय, ये तो देश की जनता देख ही रही है।
अब होगा न्याय,
अरे वो न्याय शायद ज़्यादा दिन भी नहीं रहे, तेईस तारीख।
पचपन साल में कर लेते।
हाँ, और न्याय वाली बात है, जिस प्रकार से डेढ़ सौ सीटें का, डेढ़ सौ सीटों का वो बोल रही थी कि विधानसभा चुनाव में डेढ़ सौ सीटें जीत के आई थी, निन्यानवे सीटों पे चुनाव लड़ी। और आज जिस प्रकार से कांग्रेस पार्टी की हालत हो रही है, तीन तीन चार चार गुटों में बट रहे हैं, वो दूसरों bjp से या किसी और पार्टी से नहीं लड़ रहे, वो आपस में लड़ रहे हैं। आज उनके, मैं भी पहले कांग्रेस बैकग्राउंड से जुड़ा हुआ था, मैं भी दो हज़ार सोलह में जब मेरा कोई एक रीज़न रहा, एक स्टूडेंट यूनियन का चुनाव लड़ा था, तो उनका जो एक सिस्टम देखा, जब मैं उस पार्टी को छोड़ दिया आज के तीन साल पहले, मैंने उसको मैं बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, कांग्रेस पार्टी में भी चार साल तक काम किया था, वो आपस में लड़ रहे हैं। और इस मेरे को लगता नहीं कि वो इस लड़ाई में खुद के लिए न्याय, न्याय कर पाएंगे। मैं तो, मैं तो उनको लिए एक ही सजेशन दे, मैं तो एक सजेशन देना चाहता हूँ कि वो दूसरों को न्याय करके अपना घर का न्याय कर ले, देश का न्याय तो बाद में करे, वो पहले अपनी पार्टी का न्याय कर ले, तो इसलिए सम्मानजनक स्कोर वो पहुंच ले।
चार महीने हो गए किसान कांग्रेस सरकार को आए हुए, कर्ज माफी का ऐलान हुआ है चार महीने से। आपके पास धरातल तक ये ब-, कर्ज माफी हुई है रियलिटी में, आपके पास पहुंचा है कुछ या अभी तक आश्वासन है?
अजी दो लाख का बात करी जी, दो लाख का माई क्यों कोनी करियो? दो लाख माफ करता हर किसान का जना तो वो काम। यहाँ बीस हजार तीस हजार कर दिया ना, कहीं भी कहीं मतलब।
बेहतर हजार रुपये देने की ब-, बेहतर हजार रुपये देने के लिए वो कह रहे हैं कांग्रेस सरकार, जो छः हजार रुपये प्रति माह देने के लिए कह रहे हैं, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
सर मैं तो यही कहूँगा कि election एक कला है, hanuman beniwal एक कलाकार है। अगर कोई भी पार्टी अगर करोड़ रुपए नहीं, अरब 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 रुपए भी अगर लगा दे तो किसान जो है hanuman beniwal जो है ना, उसमें करोड़ों अदा है, हजारों अदा है। कोई करोड़पति उसकी एक अदा नहीं खरीद सकता hanuman beniwal की। क्या ख्याल है? किसानों के लिए ये विशेष है।
आप hanuman beniwal से जुड़े हुए हैं, पिछले कब से जुड़े हुए हैं आप?
hanuman जी के साथ चार साल हो गए मैंने
चार साल हो गए। क्या रीजन रहा है कि आप एक युवा, आपका वोट लगता है अभी?
हाँ, वोट लगता है। मैं
किस, कौन से, कौन से टाइम अभी वोट देने जा रहे हैं
मैं अभी मैं सेकंड टाइम वोट देने जा चुका हूँ। जयपुर जयपुर जिला अध्यक्ष रह चुका हूँ मैं एन एस यू से दो हज़ार पंद्रह में। मैं एन एस यू से था पहले, पर hanuman जी के साथ में स्टार्टिंग मेन राजनीति hanuman जी के साथ में चले थे। और
आप? hanuman जी के साथ जुड़ने का रीजन?
hanuman जी के साथ जुड़ने का रीज़न यही है कि hanuman जी hanuman जी की विचारधारा से मैं प्रभावित हूँ। हर कोई युवा है वो इनकी विचारधारा से प्रभावित है, डायरेक्ट लोगों से मिलते हैं। कोई भी है तो ऐसे नेता वाला हुआ कभी भी स्टेप रखते ही नहीं है भी हाँ ठीक है बड़े लीडर है, कभी हमेशा छोटा भाई मानते हैं, कभी भी आधी रात को आए खुद फ़ोन अटेंड करते हैं, कोई भी छोटे से छोटा काम है खुद अटेंड करते हैं। तो इसकी इनके जो भाई साहब की जो विचारधारा है वो हमें अच्छी लगती है। और जो भी इनके काम करने का जो नज़रिया है, लोगों को कभी भी कोई प्रॉब्लम होती है तो डायरेक्ट बात करते हैं। बस एक नेता से अपन क्या डिमांड कर सकते हैं, ये चीज़ होती है जो नेता हमारे लिए करता है और ये चीज़ भाई साहब करते हैं, उनका आउटपुट हमेशा सौ परसेंट रहता है। तो इन चीज़ से मैं प्रभावित होकर इनके साथ है।
पिछले पाँच साल से यहाँ पे bjp का ही राज है, सी आर चौधरी जी यहाँ पे थे, तो उनके कार्यकाल में क्या कुछ रहा जिसकी वजह से आपको bjp पे लोगों को, किसान वर्ग को विश्वास रहे? क्या आपके क्या मुद्दे रहने वाले हैं आगे जाकर? क्या किसान वर्ग के लिए आप क्या करने वाले हैं, बेरोजगारी को मिटाने के लिए क्या करने वाले हैं, शिक्षा के स्तर पे क्या करने वाले हैं, उसके बारे में आप कुछ बताइए।
देखिए, सीआर साहब बहुत अच्छे व्यक्तित्व के धनी हैं, बहुत सॉफ्ट आदमी है, ये नागौर की जनता जानती है। और हमारे साथ जो गठबंधन हुआ उसमें सीआर साहब का बहुत बड़ा रोल रहा है। सीआर साहब ये चाहते हैं कि hanuman beniwal जैसा लड़ाका प्रदेश की विधानसभा में नहीं, वो देश की संसद में बैठना चाहिए और नागौर का नाम वो रोशन करें। सीआर साहब मजबूती से हमारे साथ हैं, पूरे नागौर की भारतीय जनता पार्टी हमारे साथ हैं। और जिन मुद्दों को लेकर हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं, हमारे नेता शुरू से ये कहते हैं कि प्रदेश के नौजवानों के स्वाभिमान को जिंदा रखने के लिए, यहाँ के किसानों के स्वाभिमान को जिंदा रखने के लिए, छत्तीसों वर्ग के लिए हम लोग लड़ाई लड़ने का काम करेंगे। वादे करना कांग्रेस पार्टी का काम है और बिना वादे किए हुए प्रदेश के नौजवानों के लिए और किसानों के हक के लिए लड़ना hanuman beniwal का काम है।
रणवीर जी, आपसे लास्ट सवाल, जिसमें आप ये बताइए कि युवाओं के लिए, बेरोजगारों के लिए, क्योंकि आज का युवा हो सकता है इस उम्र में आने के बाद में एक भटक जाता है, एक राह भूल जाता है, तो hanuman beniwal जी की तरफ से उनको आश्वासन, उनके लिए आश्वासन कहें या मुद्दा कहें जो उनके लिए करना चाहते हैं, या आगे आप सांसद बनकर यहाँ से आते हैं तो उनके लिए जो कुछ करना चाहते हैं।
देखो सागर जी, मुद्दे तो देखो कांग्रेस और bjp ने इतने मुद्दे उनके, अगर वो पूरे, हम तो नए मुद्दे खुद के नहीं जोड़ रहे हैं। भाई साहब की तो पहले से ये प्रायोरिटी है, भाई साहब ने काम किया है कि कांग्रेस और bjp वादे करके भूल जाती हैं। और भाई साहब कब नागौर में रैली कर रहे हैं, कब सीकर में कर रहे हैं, कब जयपुर में कर रहे हैं, उनको अपने वो मुद्दे, उनके जो वादे हैं वो ही याद करवाते हैं। और हम तो यही चाहते हैं कि अरे मैं पिछले दो दिन से भाई साहब के साथ ही हूँ, हर जगह एक एक पंचायत लेवल पे घूम रहा हूँ, और जितना जयपुर से हम सोच के आए थे शायद उससे डबल यहाँ पे लोगों का उत्साह और एक साथ देखने को मिल रहा है, तो शायद लगता नहीं कि कोई चीज़ रोक पाएगी। मजबूती से जब दिल्ली में जाएंगे, संसद में पहुंचेंगे, तो मेरे को लगता है कि कांग्रेस गवर्नमेंट जो जैसे मान लो कि किसानों का मामला लेके आई थी कि 10 दिन में हम ये कर देंगे, ऋण माफ हो जाएगा, आप जैसे आपने पूछा अभी, यही मुद्दे यही रहेंगे और इन्हीं सरकार से, क्योंकि ऐसा तो नहीं कि एक एमपी करके पूरा वो कोई घर से या कोई कहीं से दिल्ली के लाके कर देगा, इसी गवर्नमेंट से ये वादे वो उन्हीं से पूरे करवाएंगे।